जय हिंद। देखिए किस तरह से रूस का इतना बड़ा जंगी जहाज मॉस्कोवा डूब गया जिसके अंदर परमाणु हथियार भी रखे थे और परमाणु हथियार समुद्र में चला गया। चिंता इस बात की नहीं है क्योंकि ये रूस का डूबा है। मेनली हम लोग का भी जितने हथियार है ना उसमें 80 परसेंट रूस के है। हमारे जो तेग तरकस त्रिकंद श्रेणी के जितने भी तलवार क्लास के जो पानी वाले जहाज़ बनाए गए हैं, जो डिस्ट्रॉयर बनाए गए वो रूस से आए हैं। तो रूस क्यों नहीं बचा पाया इससे और क्या कारण है कि भारत रूस से 48 एम आई सेवेंटीन हेलीकॉप्टर की डील को रद्द कर दिया। देखिए रूस की जो जहाज़ था मॉस्कोवा, ये काफ़ी पुराना था लेकिन यह काला सागर का एकदम दबदबा था, लेकिन इसे एक मामूली मिसाइल से मार के गिरा दिया गया क्योंकि इसे सेचुरेट कर दिया गया। इसके ऊपर S three hundred missile defence system लगा हुआ था। अब कोई भी मिसाइल डिफेंस की दो दो खराबी होती है। पहला कि वो एक लिमिटेड नंबर के मिसाइलों को ही मार सकता है। जैसे एस थ्री हंड्रेड को ऐसा माना जाता है कि एक साथ ये बीस मिसाइलों को टैकल कर सकता है, 20 से 30 मिसाइलों को टैकल कर सकता है। अब इसे सेचुरेट करने का पहला तरीका ये होता है कि इसके ऊपर एक ही बार पचास ठो मार दीजिए तो बीस ठो को तो ये काउंटर कर देगा, 20 से 30 को, बाकी कोई ना कोई तो जाके इस पे हिट करेगा। तो एक नंबर से इसे सेचुरेट कर देते हैं, नहीं तो एक टाइमिंग भी होता है कितने टाइम में मार सकता है। एक ही टाइम पे मार दे खूब ज्यादा यहाँ पे, तो मेनली यहाँ पे खेल नंबर्स का होता है। तो यहीं पे हुआ इस मिसाइल को सेचुरेट करके और पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ से यूक्रेन इस पे मारा था। जब यूक्रेन इस बड़े से जंगी जहाज को मारा तो इसका मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी काम नहीं कर पाया और इसे मारने में सबसे ज्यादा मदद किया था अमेरिका का सिस्टम। देखिए इन जहाजों को मिसाइलों से बचाया जा सकता है। भारत को अपने जहाजों पर सैप सिस्टम को तैनात करना चाहिए। सैप सिस्टम क्या होता है, जैसे देखिए कोई दुश्मन का जहाज आ रहा है, अगर दुश्मन का जहाज अगर मिसाइल मार दिया है तो इस मिसाइल को मारने के लिए काउंटर मिसाइल तो मारे जाते हैं। अगर ये मिसाइल इसको नहीं मार पाया तो ये जब आ जाता है, अगर हमारा डिफेंस सिस्टम इसे नहीं मार पाया और ये मिसाइल इसके पास आ जाता है तो उस सिस्टम पे क्या काम करता है, ये डेक के पास साइड में ये सैफ सिस्टम लगे होते हैं। ये सैफ के अंदर ना मेटल्स यानी छड़ धातु के छोटे छोटे टुकड़े भरे होते हैं और इस सैफ को जब फायर कर देते हैं सेफ सिस्टम को तो ये मिसाइल के चारों ओर एक दीवार बना देता है, सील्ड बना देता है। जैसे देखिए यहाँ पर ये जहाज है और ये जहाज अगर आप यहाँ हवा में देखिएगा तो ये क्या लगा हुआ है, सैफ सिस्टम फायर किया हुआ है यहाँ पर। अगर इधर से कोई भी मिसाइल आएगी तो इसमें हवा में छोटे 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 मेटल के टुकड़े तैर रहे हैं, यहीं पे मिसाइल को ब्लास्ट कर देगी और ये जहाज पूरी तरह से सेफ सेफ हो जाएगा। तो यूक्रेन ने जो हमला किया उस पर रूस का ना सैफ सिस्टम काम आ पाया और ना ही उसका एयर डिफेंस काम आ पाया। तो हमें तैयार रहना चाहिए क्योंकि हमारे जो दोनों दुश्मन होते हैं पाकिस्तान और ये चाइना, ये यूक्रेन की तुलना में पावरफुल है यहाँ पर, इसलिए हमको इस पर एक, मतलब अपने हिसाब से एक लेसन लेना चाहिए। अब ये काला सागर है, काला सागर में जो रूस का जहाज था इसे सैटेलाइट से देखा था अमेरिका ने और सैटेलाइट से इस जहाज को देखकर अमेरिका ने यूक्रेन को बता दिया और यूक्रेन इस पर कई डायरेक्शन से मार के इसे एक साथ मारा और टाइम सेचुरेटेड करके इस जहाज को डुबा दिया। अभी यूक्रेन एग्रेसिव हो गया है क्योंकि युद्ध जब लंबा जाता है तो दोनों ओर से घाटा होने लगता है। अब इसमें यूक्रेन की मदद अमेरिका कर रहा है, साथ में इलॉन मस्क की कंपनी जो स्टारलिंक है उसने भी वहां की सेना को और आम लोगों को डाटा प्रोवाइड कर दिया है अपने स्टारलिंक सैटेलाइट से। स्टारलिंक सैटेलाइट अंतरिक्ष में रहता है, ये डायरेक्ट मोबाइल से कनेक्ट नहीं हो सकता है। जिस किसी को भी स्टारलिंक का सैटेलाइट का कनेक्शन चाहिए होता है वो अपने यहाँ एक डिश का ये कनेक्शन लेता है और इसे अपने खुले में या कहीं पे भी आराम से इसे खोल सकता है। ये सैटेलाइट, ये जो सैटेलाइट है इसे इंटरनेट प्रोवाइड करती है और ये अपने अगल बगल के लोगों को इंटरनेट दे देता है। एक सर्टेन एरिया में ये काफ़ी अच्छा प्रोवाइड कर देता है, इसमें टावर की जरूरत नहीं होती है। तो ये एलॉन मस्क की कंपनी ने यूक्रेन के सेना को, वहाँ के लोगों को कम्युनिकेशन में मदद कर दिया, जिससे कि वहाँ के लोग यूट्यूब या सोशल मीडिया से अपने चीज़ों को पहुँचा सके और साथ में वर्ल्ड की सिंपैथी भी गेन कर सके। और यही अगर देखेंगे रूस के साथ तो उसका यूट्यूब लेके ए टू जेड चीज़ों को काट दिया गया। इसलिए रूस ने धमकी भी दिया है कि वो अपने एंटी सैटेलाइट मिसाइल से इन स्टारलिंक के सैटेलाइटों को मार गिराएगा। रूस का सबसे खतरनाक एंटी एंटी जो सैटेलाइट मिसाइल है वो A two three five P L nine Nudol missile है। ये नुडोल मिसाइल किसी भी सैटेलाइट को मारने के लिए एकदम सटीक पिन पॉइंट एक्यूरेसी से मार के गिरा देता है। हालांकि अब तक एक भी मार के गिराया नहीं है, लेकिन इसके पास ये क्षमता है, सैटेलाइट में मार के गिरा सकता है। भारत के पास भी ये क्षमता है, अंतरिक्ष की लड़ाई को लड़ सकता है। तो हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। अभी देखिए अगर यूक्रेन जो है एकदम छोटा सा था, अमेरिका और यूरोप के अन्य देश बड़ा चालबाजी से ये काम किए कि रूस जैसे देश से लड़ने के लिए यूक्रेन को डिफेंसिव हथियार दे दिए। हथियारों की दो कैटेगरी होती है, एक ऑफेंसिव जो हमला करने के लिए होता है, जो रूस के पास भरपूर है, और एक डिफेंसिव जो बचने के लिए होता है। तो यूक्रेन को ऑफेंसिव नहीं बल्कि डिफेंसिव हथियारें बहुत ज्यादा दे दी गई, जिसमें ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जो थी, आराम से इसे मैन पोर्टेबल एंटी टैंक मिसाइलें डाल दी गई। अब इसे ट्राइपोड पर रख के आराम से टारगेट लॉक करके और किसी भी टैंक को मारा जा सकता है और टैंक वहां पे ध्वस्त हो जाता है, टैंक को ध्वस्त कर जाता है। तो अमेरिका और यूरोपीय देशों ने यूक्रेन को बहुत बड़ी मात्रा में ये सप्लाई कर दी और इसे पहुंचाना इजी भी था। पोलैंड बॉर्डर से इसे यूक्रेन में ले आके पहुंचा दिया गया और ये काफी छोटे होते हैं, कहीं पे भी छुप के इसे फायर किया जा सकता है। इससे रूस के टैंकों को बहुत ज्यादा क्षति पहुंची है। इवन रूस के टैंक जो है वो कई सारे टैंक यूक्रेन की सेना के पास आ गए। तो यूक्रेन की सेना के पास आज के समय में जितना यूक्रेन का टैंक नहीं है उससे ज्यादा तो उन लोगों ने रूस के टैंक को पकड़ लिया है और पूरी तरह रूस के टैंक ध्वस्त हो गए हैं। इसलिए भारत को अपने अर्जुन टैंक पर वर्क ज्यादा तेज करना चाहिए। और अर्जुन टैंक के लिए अच्छी बात यह है कि बहरीन को भारत ने अपना अर्जुन टैंक बेचना चालू भी कर दिया। ये बहुत बेहतरीन टैंक है, मेन बैटल टैंक है। भारत इसे बहरीन देश जो है उसे निर्यात भी कर दिया अर्जुन टैंक को। रूस के साथ एक और समस्या है, रूस की अर्थव्यवस्था अभी गिर चुकी है, उसके पास उतने पैसे नहीं है। रूस जो क्या कर रहा है, शुरुआती दौर में रूस की टैक्टिस यही रही थी कि वो नॉन प्रेसिजन मिसाइलों को मारा था। देखिए प्रेसिजन गाइडेड मिसाइल उसे कहते हैं जो एकदम एक्यूरेट, उसके अंदर रडार लगा होता है, लेजर गाइडेड होती है, एक्यूरेट एक्यूरेसी से जाके वो मिसाइल मारती है। इस मिसाइलों की खासियत ये होती है कि बहुत ऊंचाई से भी मारा जा सकता है, बहुत सटीक मिसाइल मार देती है, निशाना लगा देती है, लेकिन ये काफ़ी महँगी होती है, जिस वजह से रूस इन मिसाइलों को बचा के रखा है और वह बिना गाइडेड मिसाइलों को अपनी जहाज़ों में लगा रहा है, क्योंकि ये गाइडेड प्रेसिजन गाइडेड मिसाइल काफ़ी महँगी होती है, तो रूस के पास उतने पैसे नहीं है, इसलिए वो शुरुआती लड़ाई में अनगाइडेड मिसाइलों को गिरा रहा है। अब ये अनगाइडेड जो बम होते हैं इन्हें गिराने के लिए नीचे आना पड़ता है, क्योंकि बहुत हाइट से अगर गिराएगा ना तो इधर उधर लग जाएगा। इसलिए देखिएगा यूक्रेन में कई बार रिहायशी इलाका में जो नॉन मिलिट्री वाला एरिया वहां पे भी बम गिर जा रहा है, जिसका रीजन है कि नॉन प्रेसिजन गाइडेड बम गिराए जा रहे हैं। अब इस बम गिराने की सबसे बड़ी खराबी होती है कि जहाजों को नीचे आना पड़ता है, और जैसे जहाज नीचे आते हैं तो मैनपैड, ये जो जहाज, ये लॉन्चर का जो शेप होता है इसे मैनपैड बोलते हैं, ये आराम से इसे हिट कर देता है। यही वजह है कि रूस का सुखोई जैसे विमान भी और बेहतरीन एलिगेटर और एमआई जैसे हेलीकॉप्टर भी इन मैनपेड हथियारों के शिकार बन गए, और इन मैनपेड की अमेरिका ने पूरी तरह भरमार लगा दी है। अब इनके पास पैसा बचाने के लिए ये बिना गाइडेड बम गिराएंगे, जैसे नीचे आएंगे ये मैनपेड से इनको मार के गिरा देंगे। आज के वक्त में यूक्रेन के पास एंटी टैंक और मैनपेड की कोई कमी नहीं है, इसलिए रूस की वायुसेना भी अब उधर जाने से कतरा रही है। भारतीय सेना को भी मैनपेड की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैनपेड से बचने के लिए फ्लेयर गन छोड़े जाते हैं। फ्लेयर जो होते हैं ये देखिए, मैनपेड जो होता है मेनली इंजन की गर्मी को देख के पहचानता है, तो ये लोग क्या करते हैं, फ्लेयर छोड़ देते हैं पीछे, ये फ्लेयर छोड़ देते हैं पीछे, जिससे कि ये भटक जाता है। लेकिन आजकल एकदम एडवांस आ गए हैं जिससे ये नहीं भटकता है। भारतीय सेना पिछले छह सालों से ऐसे मैनपेड की डिमांड कर रही है और भारतीय सेना को ऐसे एक हजार मैनपेड की जरूरत है, लेकिन ये पिछले पांच सालों से उन्हें ये नहीं दिया गया है। और इस साल सेना ने अपने बजट से जब खरीदा तो महज अट्ठावन खरीदा है। सोचिए हम लोग अपनी सेना से कितनी लापरवाही कर रहे हैं, खास करके ऐसे डिफेंसिव हथियार को। ये तो हर कंपनी के पास एक होना चाहिए यहाँ पर, तो ये काफी ज्यादा जरूरत है, खास करके जब हम दो ऐसे अपने पड़ोसियों से घिरे हुए हैं यहाँ पर। तो भारत ने इस सबको देखते हुए रूस से जो 48 एम आई सेवेंटीन हेलीकॉप्टर खरीदे जा रहे थे उसकी डील को रद्द कर दिया। ये वही हेलीकॉप्टर है जिसमें हमारे सीडीएस बिपिन रावत जी का एक्सीडेंट हो गया था मौसम खराब होने की वजह से। इस डील को रद्द कर दिया गया। इसमें अमेरिका काफी खुश खुश हुआ है, उसे लग रहा है कि अमेरिका रूस अमेरिका के दबाव में भारत ने रद्द किया, लेकिन ऐसा बात नहीं है। इस मिसाइल इस हेलीकॉप्टर को बनने में छह साल का टाइम लगने वाला था और छह साल में मोदी जी का पूरा प्लान है मेक इन इंडिया, इसलिए छह साल के अंदर अंदर भारत अपना खुद का मल्टी रोल हेलीकॉप्टर बना लेगा जो एम आई सेवेंटीन को रिप्लेस कर देगा। इसे बनने में भी छह साल लगेंगे। तो भारत सरकार ने भी कहा कि भाई आप दीजिएगा छह साल में, उससे अच्छा छह साल में हम बना के रेडी कर देंगे। डिजाइन इसका अवेलेबल है, बन चुका है, बस इसके इंजन की देर है। अब इंजन फ्रांस से आएगा या फिर रूस से ही इंजन खरीदा जाएगा, तो ये देखने वाली बात है। लेकिन मेक इन इंडिया के तहत छह से सात साल लग जाएंगे इन हेलीकॉप्टरों को बनने में। भारत रूस और यूक्रेन विवाद में काफी सोच बूझ से कदम रख रहा है। वो ना तो रूस की ओर जा रहा है और ना ही अमेरिका की ओर और यूरोपीय को, क्योंकि भारत को हर ओर से ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए भारत को दूसरी की लड़ाई में पड़ना ही नहीं है। अभी दुनिया के ज़्यादातर देश अपने सामान को डंप कर रहे हैं एशिया के लोग भारत में, और भारत से इस सामान को भेजा जा रहा है यूक्रेन में। अब इसी दौरान जापान ने अपना एक सैन्य जहाज़ भेज दिया और इस सैन्य जहाज़ में मदद राशि दी गई थी, कुछ खाने पीने के सामान थे, दवाइयां थी। अब ये सैन्य जहाज़ आया दिल्ली और दिल्ली से जाने के लिए रवाना हुआ यूक्रेन के लिए। भारत सरकार ने मना कर दिया कि हम किसी भी सैनिक जहाज़ को अलाउ नहीं करेंगे। अब इस सैनिक जहाज़ भले था लेकिन इसके अंदर मानवीय मदद की चीजें रखी गई थी। अब जापान इस पर गुस्सा हो गया कि भारत ऐसा क्यों कर रहा है। भारत का स्पष्ट कहना था कि बहुत सारे लोग जो आम नागरिक हैं अलग अलग देशों के, वो कहाँ पहुंच जा रहे हैं, यूक्रेन पहुंच जा रहे हैं। तो क्या पता इसमें कोई जापानी जाके यूक्रेन चला जाए और वो यूक्रेन चला जाए और रूस से हमला कर दे, तो कल को रूस कहेगा कि यूक्रेन में यह आदमी जो आया है वो भारत होके आया, तो हम ऐसे बवाल में नहीं पड़ेंगे। आपको सामान पहुंचाना है नॉर्मल जहाज से पहुंचाइए, मिलिट्री जहाज से नहीं पहुंचा सकते। भारत दोनों ओर बैलेंस करके चल रहा है। अभी भारत में ये जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ये आए हैं जॉनसन बेबी, ये खरगोश बोरिस जॉनसन, वही जॉनसन बेबी वही इसको, ये कुछ ज़्यादा ही होशियार बन रहे हैं। ये भारत पर दबाव बना रहे हैं कि भारत यूक्रेन पर क्यों नहीं कुछ बोल रहा है, यूक्रेन को क्यों मरता छोड़ रहा है यहाँ पर। तो इस पर एस जयशंकर ने बहुत बढ़िया भिगा के तमाचा दिया इन लोग को। एस जयशंकर जयशंकर ने कहा है कि यूरोपीय देश तथा अमेरिकी देशों को बहुत अच्छे से चिंता है यूक्रेन की, लेकिन ये लोग कुछ नहीं बोलते हैं जब इन लोगों ने अफगानिस्तान को मरता हुआ छोड़ दिया था। याद कीजिए अफगानिस्तान से लोग जहाजों से गिर गिर के भाग रहे थे, क्या अफगानिस्तान से भी खराब हालत हो गई है यूक्रेन की? तो एस जयशंकर साहब ने बहुत अच्छा जवाब दिया है। ये लोग अभी मीटिंग में आए हुए हैं, भारत में एक बहुत बड़ी मीटिंग चल रही है राष्ट्रपति भवन में, जिसे कहते हैं रायसीना डायलॉग। उसमें एस जयशंकर साहब ने इस जॉनसन बेबी को अच्छा से समझा दिया है। बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनी थी जो अपना मतलब पूरा सेटअप बंद कर दिए हैं रूस में, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ने बहुत पहले मना कर बैन कर दिया था, जितनी भी मोबाइल निर्माता कंपनी थी उन लोगों ने बंद कर दिया था। अभी क्या है कि रूस के अंदर जो डेली यूज की चीजें हैं उसकी भी शॉर्टेज देखी जा रही है। जो डेली यूज की मसालों की, खाने पीने की चीजों की, कॉफी की, इन सब चीजों की काफी कमी देखी जा रही है। अब इन कमियों को दूर करने के लिए भारत आगे आ रहा है और भारत के व्यापारियों को भी सोचना चाहिए कि हर काम में सरकार आगे नहीं बढ़ेगी, आप अपना आगे बढ़िए, क्योंकि आजकल वैश्वीकरण का दौर चल रहा है। मैं एक एक व्यापारी दूसरे जगह आराम से कॉन्टेक्ट कर सकता है, तो उन लोगों को भी जो इंटरनेशनल मार्केट में लगे हैं उन्हें जल्दी से जल्दी मार्केट को वहां शिफ्ट करना चाहिए। बहुत बेहतरीन मौका है, इन्हें नहीं गंवाना चाहिए। याद कीजिए जब चाइना कोरोना फैला था तो चाइना पूरी दुनिया में पीपी किट बांट रहा था, सोचना पहले वही फैलाया, उसके बाद खुद भी बांटने लगा। तो ये मौका है भारतीयों के लिए रूस को ये सब चीजें पहुंचाने के लिए, ताकि रूस की अर्थव्यवस्था भी बची जा सके, रूस के लोगों का मनोबल भी बचा जा सके और हमारा व्यापार भी बहुत अच्छे से चल सके।
युद्ध काफ़ी लंबा हो जाने से ये यूरोप के लोग जो पहले डर रहे थे रूस से, अब ये रूस से डरना छोड़ दिए हैं। इसमें सबसे तेज आगे कूद रहा है पोलैंड। ये पोलैंड भुला गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी सबसे पहले इन्हीं को थूरा था यहाँ पर, अभी इनको भी थूर देगा रूस तो शांत हो जाएँगे यहाँ पर। देखिए यूक्रेन को अपने लिए लड़ाई लड़ता तो समझ में आता है, ससुरा अमेरिका के चढ़ाने पे लड़ाई लड़ गया है, अब पूरी देश की अर्थव्यवस्था की ऐसी तैसी करके रख दिया यहाँ पर। तो यहाँ पर पोलैंड कह रहा है, भारत पे दबाव बना रहा है कि जी ट्वेंटी में रूस को बाहर कर दो। अब पोलैंड खुद जी ट्वेंटी में नहीं आता है और भारत को कह रहा है कि आप जी ट्वेंटी में रूस को बाहर कर दो। भारत ने स्पष्ट कर दिया है कि रूस और भारत की जो दोस्ती है ये लिमिटलेस है। आप अभी कुछ दिन पहले देखे होंगे कि चीन के विदेश मंत्री आए थे और हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब से मिले और बोरिया बिस्तर बाँध के चल गए। उन्होंने कहा कि मोदी जी से भी मिलना चाहते हैं, मोदी जी ने कहा कि हमारे पास टाइम नहीं है, अभी नहीं मिलेंगे। और उसी के दो दिन बाद रूस के राष्ट्र विदेश मंत्री आए, वो एस जयशंकर साहब से भी मिले और मोदी जी से भी मिले। मोदी जी भी भिगा के मारने में एकदम स्पेशलिस्ट हैं। आई होप आप इस डिस्प्यूट को समझ गए होंगे। और एनडीए का जो अभी एग्जाम हुआ है उसमें लड़के, एक लड़का था जो एनडीए में एडमिशन लिया था, वो हमसे यही कह रहा था कि सर हमें पता है कि मेरा एनडीए में नहीं होगा, लेकिन आपकी फीस इतनी कम है कि हम एनडीए में एडमिशन ले लिए, क्योंकि आप बाकी जगह पे जाइए देहरादून दिल्ली वगैरह में तो चालीस चालीस हज़ार ले रहे हैं लोग। तो उसने कहा कि सर फीस बहुत कम है इसलिए हम एनडीए में एडमिशन लिए, मेरा होगा नहीं। और उस गधा का जब एग्जाम हुआ तो मिला रहा करा कि सर मेरा कंफर्म हो जाएगा, अब हमको ssc की तैयारी करनी है। तो देखिए जो भी एग्जाम्स होते हैं खास करके एनडीए वगैरह जी एग्जाम, इसमें एक खास स्ट्रेटजी चाहिए। बहुत ज़्यादा पढ़ने के लिए नहीं, फौज में जाना है, आपको स्ट्रेटजी चाहिए यहाँ पर, तो उसी स्ट्रेटजी से होता है। तो अभी जितने लड़के एनडीए के लिए सीरियस है, देखिए फीस कम होने की वजह से मजाक वाले लड़के नहीं आएँगे, जो सीरियस है, जिनके एकदम इस बार ले ही लेना है जॉब, वो लोग इसमें आएँगे। इस बार पूरी टीम रेडी है, ये पूरी टीम हम लोग की पूरी तरह से तैयार हो गई है। Prashant sir, Ravi sir, Priyanshu sir, आपकी कल्याणी मैम, सारे लोग एकदम पूरी तरह से इस बार एनडीए टू को और बेहतर बनाना है यहाँ पे, ताकि बेहतरीन ढंग से रिजल्ट हो सके। प्रशांत सर मैथ के क्लास लेंगे यहाँ पर, और प्रियांशु सर इंग्लिश के पूरे के पूरे क्लास लेंगे। साइंस में रवि सर और हम दोनों का दोनों क्लास लेंगे यहाँ पर। कल्याणी मैम करंट अफेयर लेंगे यहाँ पर। मैथ्स जो है अलग अलग सब्जेक्ट के यहाँ पर पीके सर भी क्लास लेंगे। पूरी टीम है जो एनडीए के लिए इस बार वर्क कर रही है। जो सीरियस लड़के हैं वही लेंगे। बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं जो सीरियस नहीं रहते हैं, उन लोग जो सीरियस नहीं रहते हैं पढ़ाई के लिए कम से कम सीरियस होना जरूरी है। देखिए इस बार एनडीए और एयरफोर्स के जो बैच हैं वो ऑफलाइन भी है, तो जो पटना आ सकते हैं, ऑफिस आ सकते हैं, तो आप लोग यहाँ भी आके इंक्वायरी कर सकते हैं और यहाँ पे भी आके क्लास कर सकते हैं, क्योंकि बाकी अन्य जगहों पे जो लड़के यहाँ से जाते हैं तो तीस हजार चालीस हजार रुपये बाहर लिए जाते हैं। तो ऐसे लड़के जो इतने महँगे फीस को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो वो भी आके ईजिली पढ़ सकते हैं। इस बार आप लोग का एकदम नॉमिनल, एकदम मिनिमम फी में यहाँ पे भी आप लोग को कर सकते हैं। तो जो पास के हैं वो ऑफलाइन आके पढ़ सकते हैं, जो दूर के लड़के हैं, दूर दराज के लड़के, वो ऑनलाइन भी आके, ऑनलाइन ईजी होता है कि ऑनलाइन वो पढ़ सकते हैं वहाँ पर। तो आप लोग को जो सुविधा है उसे लगे उस हिसाब से आप लोग को इसको बैच को इनरोल हो जाएगा। इस बार एनडीए में काफ़ी अच्छा टाइम मिलेगा आपको सितंबर के फ़र्स्ट वीक में, तो काफ़ी अच्छा टाइम है। हम लोग का पूरा टारगेट है कि जुलाई लास्ट तक हम लोग जुलाई महीने में सिलेबस खत्म कर दे और पूरा अगस्त प्रैक्टिस सेट करें, ताकि प्रैक्टिस पर ही पूरा रिजल्ट होता है। इस बार भी जो रिजल्ट जिन लड़कों का हुआ वो प्रैक्टिस पर ही ज्यादा जोर दिए थे, तो आप इसको समझेंगे। और एयरफोर्स के रिजल्ट भी बहुत जल्दी अब ऐसा खबर आ रहा है कि आ जाने वाला है, तो एयरफोर्स का भी आपकी बैचेज आ गए हैं, air force, navy, coast guard, इस सब के भी बैचेज आ गए हैं, उसके लिए भी आप लोग अब इनरोल हो सकते हैं। बिहार वाले लोग जो दरोगा का एग्जाम दिए हैं उन लोग के लिए अब फिजिकल के लिए बहुत आगे मेहनत करते रहिए और सचिवालय वगैरह के भी बैचेज आते रहेंगे। आई होप आप इसे समझ गए होंगे। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि पुतिन इतना शक्तिशाली कैसे हो गए और किस तरह से पंद्रह देशों को मिलाकर यूएसएसआर बना, जो इतना बड़ा विशाल देश बना, और क्या कारण था उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर पंद्रह देशों में टूट गया। इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझा देंगे आपको। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।